तुल्सी माता की चै, तुल्सी की मंचरी के उपा, तुल्सी का उपजोग ना सिर्फ आर्यूबैद में किया चाता है, बलिक जोति शाष्टर में वी महत्तापूर्ण मानी गई है, तुल्सी एक ऐसा पोदा है, जिसका तना, पतिया, जर, लकडी और मंचरी हर चीज चाता है, धार्मिक मानताओं के उनसा, तुल्सी की निश्मत पूजा करने से भागय चाग उठता है, इसके अलावा घर में फैली दरता भी दूर हो चाती है, धार्मिक मानता है के तुल्सी भगवान विश्णू को अतिपरिये है, भगवान विश्णू की पूजा में तु तुल्सी के पत्तों के साथ तुल्सी की मंचरी वी शिरी हडी विश्णू को अरपित करते हैं तो इस उपा से रुका धन बापस आने की संभाबनाई बर चाती हैं इसके अलावा आये में वी वृद्धी होती हैं चलिए चांते हैं तुल्सी की मंचरी के उपा नमबर एक जोत धन लाव लीना चाहा धन प्राप्त करना चाहते हैं तो तुलसी की मंज़ी को ला रंग के कपड़े में पांध कर इसे अपने घर की तुजोरी में जा धन स्थान पर रख दे इस उपासे माता लक्षमी की किरपा सदैव बनी रहती है नमबर दो जोती शाष्टर के उनसार जिस घर में हमेशन लराई चगड़े का महोल बना रहता है जहां अक्सर मांचिक तनाव होता है तो इससे शुटकारा पाने के लिए गंगा चल और तुलसी की मंज़ी को मिला कर घर की उत्तर तिशा में रखें और इस चल को रुचाना प खुशनुमा रहेगा नमबर तीन जोती शाष्टर के उनसार जदी माता लक्षमी की पूजा करते समय तुलसी की मंज़ी को पूजन समगड़ी में शामिल किया जाए तो बेहत शुब होता है माता लक्षमी को शुकरवार के दिन तुलसी की मंज़ी वशक रूप से अर्पि आवट आ रही है तो तुलसी की मंचरी को दूद में डाल कर शिवलिंग पर अरपित कर दे कहा चाता है कि इस उपा को करने से शादी में आ रही वादा दूर हो चाती है और शादी के जोग बनने लगते हैं गुरुबार के दिन भगवान विश्णू की पूजा अर्चना करने का विधान है और उनको तुलसी की मंचरी बेहत परी है गुरुबार को भगवान विश्णू के चरनों में तुलसी की मंचरी अरपित करें माना जाता है कि इस उपा को करने से फसा हुआ धन बापस मिलता है अगर आप लंबे समय से धन की परशानी का सामना कर रहे हैं तो ऐसे में घर की बाल कोने की उत्तरचा पूरब दिशा में तुलसी की मंचरी किसी पवित्तर स्थान पर रखें ऐसा करने से आपके घर में धन का कभी अभाब नहीं रहेगा और धन के मारग सदैफ खुले नमबर साथ तुलसी की जर से लेकर उसके पत्ते और मंचरी तक जोतिश में बहुत लावकारी और असरदार माने गए हैं नमबर आठ जब भी आपकी तुलसी में मंचरी आ जाए तुरंत मंचरी तोड़ें लेकिन उसे फैंकने की बजाए लाल कपड़े में लपेट कर मंद नमबर साथ ही आप तुलसी की मंचरी को हमेशा पीने के पारी में भी डाल कर रख सकते हैं इससे नजर दोस्चांप उरी नजर नहीं लगती नमबर दस तुलसी की मंचरी को और जाना संद्या के समय घी के दीपक में डाल कर जलाएं ऐसा करने से घर की सारी नकार्त मकता शुब माना गया है तुलसी को मां लक्शमी का रूप माना चाहता है इस पोदे में कई अर्यूवद गून भी पाये चाहते हैं तुलसी के पत्ती जर और बीज में कई गून मज़ूद होते हैं जो वेहद फलधाई होते हैं ठीक इसी प्रकार तुलसी की मंजरी भी विशेश होती है, माना चाहता है कि तुल्सी के पोदे पर हड्य मंज्री का आना शुब होता है, जोति शाष्त्र में तुल्सी की मंज्री के उपाओं का उलेक किया गया है, जिनको करने से मा लख्शमी परसन होती है और धन का लाब मिलता है वो ही मैंने उपा आपके साथ शेर किये हैं उमीद है कि जे वीडियो आपके काफी काम आएगी फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना शेर करना जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज वो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर बिलकुल फ्री है जिनोंने सस्क्राइब करके रखा उनका दिल से धन्यावाद करती हूं तुलसी माता की केरपस सब के उपर बनी रहे जै तुलसी माता की